Hello guys and welcome back to the channel. So we are back with another video और आज हम बात करने वाले हैं IIM Sirmaur के बारे में। अगर आप एक कैट एस्पिरेंट हो जिन्होंने कैट लिखा है या फिर लिखने की सोच रहे हो और कोई अच्छा IIM टारगेट कर रहे हो, कोई डिसेंट लेवल का IIM टारगेट कर रहे हो, तो IIM Sirmaur आपको क्यों टारगेट करना चाहिए ये हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। लोकेटेड इन हिमाचल प्रदेश, काफ़ी अच्छा लोकेशन आपको देखने को मिलता है और Sirmaur one of the fastest growing IIMs, अगर मैं न्यू IIMs की बात करूँ तो। तो क्यों आपको टारगेट करना चाहिए, क्या इसकी सिलेक्शन प्रोसेस होती है, क्या क्या पैरामीटर्स को आपको ध्यान में रखना चाहिए, ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। So stay tuned with me till the end और शेयर कर दो ये वीडियो अपने सारे फ्रेंड्स के साथ भी जिन्होंने कैट लिखा था या फिर कैट लिखने की सोच रहे हैं और वो कोई डिसेंट लेवल का IIM टारगेट कर रहे हैं। तो let's start with the video, but before that फटाफट सोशल मीडिया हैंडल के साथ कनेक्ट हो जाओ, इंस्टाग्राम, फेसबुक, टेलीग्राम ग्रुप के साथ ज्वाइन हो जाओ जहाँ पर आपको बहुत सारे अपडेट्स, नोटिफिकेशन, इनसाइट्स मिलने वाले हैं। Same goes with WhatsApp group as well. Manoeuvre MBA entrance के यूट्यूब चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लो जहाँ पर आपको बहुत सारे नोटिफिकेशन, अपडेट्स, स्ट्रैटेजी वाले वीडियोस और कॉलेज को लेकर इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मिलने वाले हैं। इन सारे सोशल मीडिया हैंडल्स की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, काइंडली चेक द डिस्क्रिप्शन. तो अगर हम IIM Sirmaur की बात करें, ये एस्टैब्लिश्ड हुआ था फोर्थ ऑफ सितंबर 2015 को by government of India and it was mentored by IIM Lucknow. तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है कि IIM लखनऊ जो कि टॉप फाइव IIMs में आता है और ओल्ड IIMs की कैटेगरी में आता है, इनकी मेंटरशिप में ये सेटअप हुआ था ऑन फोर्थ ऑफ सितंबर 2015। तो अगर मैं न्यू IIMs की बात करूं, जितने भी IIMs 2010 से लेकर 2015 के बीच में एस्टैब्लिश्ड हुए हैं वो सारी न्यू IIMs के कैटेगरी में आते हैं और न्यू IIMs की कैटेगरी में IIM Sirmaur काफ़ी फास्ट ग्रो कर रहा है। आपको यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर, क्वालिटी ऑफ एजुकेशन काफ़ी अच्छी देखने को मिलेगी, फैकल्टीज़ भी काफ़ी अच्छे हैं और यहाँ से आपको रिटर्न्स भी काफ़ी अच्छे देखने को मिलेंगे। इन्वेस्टमेंट भी आपका उतना ज़्यादा नहीं होने वाला और रिटर्न्स ऑफ इन्वेस्टमेंट आपको काफ़ी अच्छे देखने को मिलने वाले हैं, वो हम इस वीडियो के आखिर में कवर करने वाले हैं। So stay tuned with me till the end. तो अभी हम बात करें सिलेक्शन प्रोसेस की। आपका एक फ्लैगशिप प्रोग्राम होने वाला है यहाँ पर MBA का, जो पूरे दो साल का होगा। कैट में सबसे अच्छा परफॉर्म करना पड़ेगा आपको। मेक श्योर अगर आप IIM Sirmaur को टारगेट कर रहे हो तो 97 से लेकर 99 या फिर उसके बियॉन्ड अगर आप स्कोर करते हो तो यहाँ पर काफ़ी अच्छा चांस है कि आपके सिलेक्शन प्रोसेस में आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। अब इन्होंने एक टेबल वन दिया हुआ है जो कि मिनिमम कट ऑफ है फॉर कैट। अब ये होगा क्राइटेरिया आपकी शॉर्ट लिस्टिंग के लिए। Consider this as your benchmark.
मैंने बेंचमार्क इसलिए कहा है क्योंकि आपके जो कट ऑफ है वो हर साल वेरी करते हैं, आपको हर एक साल सेम कट ऑफ देखने को नहीं मिलेंगे और इसके भी बहुत सारे पैरामीटर्स होते हैं जो आपको ध्यान में रखना होगा। सबसे पहली चीज़ कि नंबर ऑफ स्टूडेंट, कितने स्टूडेंट्स ने उस साल का कैट पेपर अटेम्प्ट किया था, लेवल ऑफ डिफ़िकल्टी क्या थी उस साल के पेपर की, और कितने बच्चों के प्रेफरेंस में ये पर्टिकुलर आईआईएम है। तो ये भी चीज़ें मैटर करती है कि अगर आपके प्रेफरेंस ज़्यादा होंगे तो ऑब्वियसली उस पर्टिकुलर कॉलेज के लिए या उस पर्टिकुलर iims के लिए कट ऑफ जो है वो ज़्यादा जाएंगे। इसलिए मैंने कहा कि ये बेंचमार्क आप सेट करो, आप कोशिश करना कि इससे ज़्यादा ही आप स्कोर करो। तो हमारे पास कुछ कैटेगरी है, general category, E W S, N C O B C, S C, S T और पी डब्ल्यू डी। तीन सेक्शन होते हैं आपके कैट में, V A R C, D I L R और कॉन्स। जनरल कैटेगरी तीनों सेक्शन में 73 और ओवरऑल 94 का स्कोर होना चाहिए आपके पास। ई डब्ल्यू एस तीनों कैटेगरी में 50 और ओवरऑल 77, एन सी ओ बी सी तीनों कैटेगरी में 50, ओवरऑल 77, एस सी वालों के लिए तीनों कैटेगरी 44 और ओवरऑल फिर 60 का स्कोर होना चाहिए। एस टी वालों के लिए वी आर सी और डी I L R में 25, कॉन्स में 30 और ओवरऑल 40 का score. P W D, V R C, D I L R में 25, कॉन्स में 30 और ओवरऑल 40 का स्कोर। वंस अगेन आप इससे ज़्यादा ही स्कोर करने की सोचो बिकॉज कट ऑफ आपके हर साल वेरी होते हैं। अब आपकी मेरिट लिस्ट कैसे प्रिपेयर होगी? स्केल्ड कैट स्कोर जो आपका ओवरऑल कैट स्कोर होगा उसको मिलेंगे 35% की वेटेज। फिर उसके बाद होगा आपका स्टेज 2 जहाँ पर आपका पर्सनल इंटरव्यू होगा, उसको मिलेंगे 20 की वेटेज। फिर काउंट किया जाएगा आपका एकेडमिक परफॉर्मेंस, इसको मिलते हैं 15 नंबर। अब एकेडमिक में आपका 10th, आपका 12th और आपका ग्रेजुएशन तीनों ही चीज़ों को देखा जाएगा। अगर 10th में आपका परसेंटेज 45 से नीचे है तो आप ऑटोमेटिकली इनएलिजिबल हो जाओगे पार्टिसिपेट करने के लिए। सेम गोज विद 12th। और ग्रेजुएशन में अगर 50% के नीचे है तो आप इनएलिजिबल हो। अब इस 15 की वेटेज को इन्होंने कैसे डिवाइड किया हुआ है कि अगर 10th में आपके 75 से नीचे है परसेंटेज तो आपको कोई भी मार्क नहीं मिलेगा यहाँ पर। 75 से लेकर 85 है तो 1 मार्क, 85 से ज़्यादा है और 95 से कम है तो 2 मार्क, और अगर 95 से ज़्यादा है तो 3 मार्क मिलेंगे आपको। ट्वेल्थ की मैं अगर बात करूँ 75 से अगर कम है तो 0, 75 से लेकर 85 के बीच में है तो 1 मार्क, 85 से ज़्यादा और 95 के बीच में है तो 2 मार्क मिलते हैं आपको, 95 से ज़्यादा है तो 4 मार्क मिलते हैं। और ग्रेजुएशन की अगर मैं बात करूँ 60 से नीचे है तो कोई भी नहीं मिलेगा, 60 से 70 के बीच का स्कोर है आपका परसेंटेज तो मिलेंगे 3 नंबर, 70 से ज़्यादा है, 80 से 70 से ज़्यादा है और 80 के बीच में रैम्बल कर रहा है तो 6, 80 से ज़्यादा और 90 के बीच में है तो 7, 90 से ज़्यादा है तो 8 पॉइंट्स मिलते हैं आपको। और ये आपका होगा process for calculating the composite score.
उसके बाद देखते हैं वर्क एक्सपीरियंस। अब वर्क एक्सपीरियंस को लेकर भी कुछ कुछ चीज़ों का आपको ख्याल रखना पड़ेगा कि आपके पास कोई एक रेलेवेंट वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए। यहाँ पर कोई भी लाइफ प्रोजेक्ट्स या कोई भी इंटर्नशिप्स नहीं काउंट होती। आपने भले कहीं छः महीनों का इंटर्नशिप किया हो, एक साल का इंटर्नशिप किया हो, बट ये काउंट नहीं होती। आपके पास एक प्रॉपर वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए। उसको मिलेंगे ट्वेंटी पॉइंट्स। अगर आपका वर्क एक्सपीरियंस ट्वेल्व मंथ से कम है तो मिलेंगे ज़ीरो, ट्वेल्व से लेकर सेवनटीन मंथ्स है तो फोर, सेवनटीन मंथ से ज़्यादा है और ट्वेंटी थ्री मंथ्स के आसपास है तो एट पॉइंट्स, ट्वेंटी थ्री मंथ से ज़्यादा है बट थर्टी फाइव से कम है तो टेन पॉइंट्स, थर्टी फाइव से ज़्यादा है बट फोर्टी वन से कम है तो सिक्स, फोर्टी वन से ज़्यादा है बट फिफ्टी थ्री से कम है थ्री, फिफ्टी थ्री से ज़्यादा है तो एक पॉइंट, और अगर फोर्टी एट मंथ से ज़्यादा है तो ज़ीरो पॉइंट्स। तो आइडियल आपका वर्क एक्सपीरियंस की जो टाइमलाइन है वो ये है कि आपके पास ट्वेंटी थ्री मंथ से ज़्यादा और थर्टी फाइव मंथ से कम होना चाहिए, तो आपको मिलेंगे टेन पॉइंट्स यहाँ पर। अब सिलेक्शन प्रोसेस कैसी होगी आपकी? अगेन उन्हीं सारे पैरामीटर्स को कंटिन्यू करते हुए आपके आगे जेंडर डाइवर्सिटी को देखा जाएगा, जिसको ओवरऑल फाइव पॉइंट्स मिलते हैं। इसमें अगर आप फीमेल कैंडिडेट हो या ट्रांसजेंडर हो तो आपको मिलेंगे फाइव पॉइंट्स। मेल कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पर कोई भी पॉइंट्स नहीं है। अब बात करते हैं ट्रायल ब्लेजर स्कोर की। ट्रायल ब्लेजर स्कोर क्या होता है, जिसको मिलेंगे फाइव पॉइंट्स। इनमें से आपके पास है ना एक full time paid work experience होना चाहिए in these following sectors for a minimum of two years. अगर आपके पास दो सालों का इन सारे दिए गए सेक्टर्स में वर्क एक्सपीरियंस है तो आपको ये एडिशनल फाइव पॉइंट्स मिलते हैं। अगर आपने एनजीओ में काम किया है, मेडिकल डॉक्टर्स हो, एंटरप्रेन्योर हो, स्पोर्ट्स आपने खेला हुआ है नेशनल या फिर इंटरनेशनल, आप विनर हो उस पर्टिकुलर स्पोर्ट के, तो आपके पास ज़रूर इन सारी चीज़ों का सर्टिफिकेट तो होगा ही। तो you have to submit this certificate while your selection process. या फिर आपने कोई बैचलर्स किया हुआ है क्रिएटिव डिसिप्लिन में, bachelors of design, bachelors of architect या फिर बैचलर्स ऑफ प्लानिंग, या फिर आपने कोई प्रोफेशनल कोर्स किया हुआ है, chartered accountancy, cost accounting, company secretaryship certification. तो अगर आपने इन सारी चीज़ों में दो साल का एक प्रॉपर वर्क एक्सपीरियंस लिया हुआ है तो आपको मिलते हैं यहाँ पर एडिशनल फाइव पॉइंट्स। तो ये काफ़ी बेनिफिशियल चीज़ है। अब फीस स्ट्रक्चर की बात करते हैं। जितने भी ओल्ड iims हैं इनकी फ़ीस आपको ईजिली ट्वेंटी लाख से लेकर ट्वेंटी फाइव लाख के बीच में देखने को मिलती है फॉर टू इयर्स। बट जितने भी न्यू iims हैं उनकी एक अच्छी चीज़ है कि आपको फ़ीस स्ट्रक्चर जो है वो ट्वेंटी लाख से नीचे ही देखने को मिलती है। और अगर मैं इस आईआईएम की भी बात करूँ तो फर्स्ट ईयर की आपकी फ़ीस होगी नाइन लाख फाइव थाउजेंड और सेकेंड ईयर की फ़ीस होगी eight lakh forty five thousand, which makes it a total of seventeen lakh fifty thousand. तो नियर अबाउट आप एटीन टू नाइनटीन लाख पकड़ सकते हो।
with your miscellaneous expenses, फिर भी एक अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट आप बोल सकते हो यहाँ पर, बिकॉज यहाँ से रिटर्न्स आपको काफ़ी अच्छे देखने को मिलते हैं। और जैसे कि ये न्यू आईआईएम है, काफ़ी अच्छा ग्रो भी कर रहा है ये आईआईएम, तो आपको डेफिनेटली यहाँ से अच्छे रिटर्न्स ही देखने को मिलेंगे। और अगर मैं रिटर्न्स की बात करूँ तो इनका हाईएस्ट सीटीसी जो रिकॉर्ड हुआ है वो है 64.12, जहाँ पर ईयर ऑन ईयर इंक्रीज़ की मैं बात करूँ तो 142% इंक्रीज़ हुआ है। एवरेज सीटीसी 14.5 और मीडियन 13 लाख। टॉप 10 परसेंटाइल बच्चों को मिला था 24.38 LPA, टॉप 25 परसेंटाइल बच्चों को मिला था 19.53 LPA, टॉप 50% बच्चों को मिला था 17.15। तो ये काफ़ी अच्छा रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट है, आपको ईयर ऑन ईयर काफ़ी अच्छा यहाँ पर इंक्रीज़ देखने को मिलता है। और अगर मैं रिक्रूटर्स की बात करूँ तो ये सारी बड़ी बड़ी कंपनीज जो हैं वो आपको रिक्रूट करने वाली है इन कैंपस, तो आप यहाँ से भी अपना फ्यूचर एकदम सिक्योर्ड देख सकते हो। तो yes guys, that was pretty much it for the video. अगर आप IIM Sirmaur जाने की सोच रहे थे, ये वीडियो के बाद डेफिनेटली आपकी प्रायोरिटी लिस्ट में IIM Sirmaur आ गया होगा। काफ़ी अच्छा आईआईएम है, आप इसको डेफिनेटली कंसिडर कर सकते हो। एंड जो भी स्टूडेंट्स 2024, 25 या 26 के लिए अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करना चाहते हैं, we have launched the batches for the same. If you are in Mumbai, you can visit our centers Vasai, Thane, Borivali, Dadar and Andheri. If you are not in Mumbai, still want to join us pan India level पर, you can join our live class and online session. You can simply call our number double eight two eight five eight one four five five या फिर five four. So yes guys, if you still have any doubt and queries, you can write down in the comment section. Next video कौन से टॉपिक पर देखना चाहते हो, you can write down in the comment section too. So that's pretty much it for the video. Until then, see you in the next one.